नमस्कार विद्यार्थियों, मैं B S Rajawat Mission Gyan के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। आज अपन राजस्थान के उद्योगों का पार्ट फोर वीडियो नंबर चार लेकर के आए हैं, जिसमें हम जानेंगे राजस्थान में केंद्र सरकार के उपक्रम, हम जानेंगे राजस्थान में औद्योगिक विकास की संस्थाएं। तो देखिएगा, राजस्थान में औद्योगिक विकास की संस्थाएं या औद्योगिक वित्त की संस्थाएं। बेटा राजस्थान में औद्योगिक विकास की संस्थाएं हैं वो पांच संस्थाएं हैं। पहले मैं आपको बता दूं, पहली संस्था है RFC, Rajasthan finance corporation. RFC की स्थापना हुई थी 1955 में, मुख्यालय है इसका जयपुर में। और ध्यान रखना, यह राजस्थान में उद्योगों को 20 करोड़ रुपए तक का ऋण उपलब्ध करवाने का काम करती है। 20 करोड़ रुपए तक का ऋण उपलब्ध करवाने का काम है वो आरएफसी का होता है। ये प्रश्न एलडीसी में पूछा हुआ है कि राजस्थान में उद्योगों को 20 करोड़ रुपए तक का ऋण उपलब्ध करवाने वाली संस्था कौन सी है? तो राजस्थान में उद्योगों को 20 करोड़ रुपए तक का ऋण उपलब्ध करवाने वाली संस्था है आरएफसी है, राजस्थान फाइनेंस कॉरपोरेशन है, जिसकी स्थापना 17 जनवरी 1955 को हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ है? जयपुर में है। दूसरी संस्था आप देखें तो दूसरी संस्था है Rajsico, R A J S I C O, Rajasthan small industry corporation, Rajsico. Rajsico की स्थापना हुई थी 1961 में। मुख्यालय कहाँ है? मुख्यालय है जयपुर में। इसका भी बेटा वो प्रश्न पूछा हुआ है, किसी एग्जाम्स में प्रश्न पूछा कि राजस्थान में लघु जो लघु और कुटीर उद्योग है इनके उत्पादों का क्रय करने का काम किस संस्था के द्वारा किया जाता है? तो ध्यान रखना राजसीको हैं, ये राजस्थान में लघु उद्योगों के विकास के लिए काम करने वाली संस्था है और लघु और कुटीर उद्योगों के जो उत्पाद हैं उनको खरीदने का काम है, उनको मोटिवेट करने का काम है, वो राजसीको के द्वारा किया जाता है। तीसरी संस्था आप देखें तो तीसरी संस्था है Rajcon, R A J C O N, Rajcon. Rajcon की स्थापना हुई थी 1978 में, मुख्यालय कहाँ है? जयपुर में। पांच संस्थाएं, पांचों का मुख्यालय जयपुर में है। राजकोन है क्या? राजकोन राजस्थान कंसल्टेंसी ऑर्गेनाइजेशन है। राजकोन राजस्थान कंसल्टेंसी ऑर्गेनाइजेशन है। और राजकोन का काम क्या है? राजकोन का काम है उद्योगों को तकनीकी सहायता और परामर्श उपलब्ध करवाना। जहां कंसल्टेंसी आ गया तो कंसल्टेंसी तो अपने आप क्या होता है? परामर्श होता है। तो राजकोन का काम है आ, तकनीकी सहायता और परामर्श उपलब्ध करवाने का काम उद्योगों को वो राजकोन के द्वारा किया जाता है। अब बेटा चौथी संस्था है RICO, R double I C O RIICO. RIICO ने स्वतंत्र रूप से काम करना प्रारंभ किया 1980 से। रिको ने स्वतंत्र रूप से काम करना प्रारंभ किया 1980 से। और रिको है राजस्थान में औद्योगिक विकास की शीर्ष संस्था है। ये पूछ ले कि रिको का काम क्या है, तो रिको का काम है उद्योगों के लिए आधारभूत ढांचे का विकास करना। तो उद्योगों के लिए आधारभूत ढांचे का विकास करने का काम वो रिको के द्वारा किया जाता है। और रिको राजस्थान में औद्योगिक विकास की शीर्ष संस्था है। इसका मुख्यालय भी कहाँ है? जयपुर में है। पांचवी संस्था RUDA, R U D A RUDA. RUDA की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पचानवे में। इसका मुख्यालय भी कहाँ है? इसका मुख्यालय भी जयपुर में है। रूडा क्या है? RUDA rural non farming development agency है। इसका काम है ग्रामीण क्षेत्रों में लघु और कुटीर उद्योगों की स्थापना को प्रोत्साहन देना, ताकि गांव के जो लोग हैं उनको कृषि के अलावा भी जीवन यापन के लिए दूसरा सहारा मिल सके। ये काम रूडा का होता है। तो कितनी संस्थाएं हो गई? पांच। पांचों की स्थापना का वर्ष हमारे को ध्यान होना चाहिए और पांचों का जो मेन फंक्शन है वो भी हमारे को पता होना चाहिए, जैसा मैंने आपको बताया है। अब देखिएगा की पॉइंट्स में अपने लिखा राजस्थान राज्य वित्त निगम, जिसको शॉर्ट में कहते हैं आरएफसी। आरएफसी की स्थापना 17 जनवरी 1955 को हुई और मुख्यालय कहाँ है? जयपुर में है। राजस्थान लघु उद्योग विकास निगम, जिसको शॉर्ट में कहते हैं राजसीको। राजसीको की स्थापना 3 जून 1961 को हुई, मुख्यालय कहाँ है? जयपुर में है। बेसिक फंक्शन मैंने आपको बता दिए इनके। राजस्थान राज्य औद्योगिक विकास विनियोग निगम लिमिटेड, बेटा जी ध्यान रखना 69 में ये खनिजों के साथ था, पर स्वतंत्र रूप से इसने काम करना प्रारंभ किया है वो 1980 से इसने स्वतंत्र रूप से काम करना प्रारंभ किया है। फिर है Rajasthan consultancy organisation. Consultancy organisation 1978 में और मुख्यालय कहाँ? जयपुर में है। राजकोन का काम मैंने आपको बताया, राजकोन का काम है उद्योगों को तकनीकी सहायता और प्रशिक्षण देना, सहायता देना, परामर्श देना, ये काम राजकोन का होता है। फिर है रूडा। रूडा की स्थापना उन्नीस सौ पचानवे में हुई है, कहाँ? जयपुर में है। और रूडा का काम है ग्रामीण क्षेत्रों में लघु और कुटीर उद्योगों का विकास करना। अब बेटा यहाँ एक बात बड़ी महत्वपूर्ण है, वो बात यह है कि कई जब आप पढ़ोगे रिको की स्थापना को लेकर के गाइडें पढ़ोगे तो कुछ गाइडों में रिको की स्थापना 1969 लिखी हुई है, कुछ में 1980 लिखा हुआ है। बेटा संगणक के एग्जाम में ये प्रश्न पूछा, संगणक का जो एग्जाम होता है तो उसमें तीस प्रश्न तो जीके के आते हैं और सत्तर परसेंट सत्तर क्वेश्चन है वो Economics, स्टेट, कंप्यूटर और मैथ के आते हैं। तो क्या हुआ, ये जो प्रश्न है रिको वाला प्रश्न जीके वाले पेपर पार्ट में भी आ गया और सब्जेक्ट वाले पार्ट में भी आ गया, दोनों में सेम प्रश्न आ गया और दोनों में उत्तर है अलग अलग लिखा हुआ मिला। जीके वाले में पूछ लिया कि रिको की स्थापना, तो रिको की स्थापना में विकल्प था 1969, 80 कहीं दिया नहीं। और सब्जेक्ट वाले पार्ट में चार संस्थाओं का क्रॉस मिलान दे दिया और उसमें रिको के लिए जो वर्ष लिखा वो 1980 लिखा, 1969 कहीं लिखा ही नहीं। तो एक ही प्रश्न, दोनों के अलग अलग उत्तर। तो फिर जब आरपी जब अधीनस्थ बोर्ड ने फाइनल जो आंसर की जारी की तो उसमें ध्यान रखना जीके वाला जो प्रश्न था जिसमें उत्तर 1969 दे रखा था उसको डिलीट किया और सही उत्तर माना 1980। तो ये कारण क्या है, क्यों किताबें 1969 लिखती हैं, ये आपको थोड़ा जानकारी में होना चाहिए। ये क्लियर, ये चीज़ क्लियर कर देता हूँ मैं। बेटा जी 1969 में एक संस्था गठित हुई थी। 1969 में एक संस्था गठित हुई थी, राजस्थान औद्योगिक खनिज विकास निगम। 1969 में एक संस्था गठित हुई थी राजस्थान औद्योगिक खनिज विकास निगम, शॉर्ट में कहते हैं RIMDC, Rajasthan industrial mineral development corporation. तो 1969 में जब संस्था गठित हुई थी तब नाम रिको नहीं था, तब नाम था RIMDC। और यहाँ आप देखें तो उद्योग और खनिज एक ही साथ थे, ठीक है। अब बाद में क्या किया राजस्थान सरकार ने, 1979 में 1979 में बेटा उद्योगों को अलग कर दिया और एक अलग संस्था बना दी, राजस्थान राज्य खनिज विकास निगम, राजस्थान राज्य खनिज विकास निगम, शॉर्ट में कहेंगे RSMDC, Rajasthan state mineral development corporation. यानी खनिजों को क्या कर दिया, अलग कर दिया, कब, 79 में। अब जब खनिज अलग हो गए तो अब केवल क्या बच गया, उद्योग बच गया। और जो केवल उद्योग बचा इसका नाम जनवरी 1980 में कर दिया राजस्थान औद्योगिक विकास निवेश निगम, राजस्थान औद्योगिक विकास निवेश निगम इसका नाम कर दिया, जिसको अपन शॉर्ट में क्या कहते हैं, रिको। तो ध्यान रखना, स्थापना के समय नाम रिको नहीं था, स्थापना के समय नाम था RIMDC। फिर 79 में इसमें से RSMDC को अलग कर दिया और केवल उद्योग बचे थे, उन उद्योगों का नाम क्या कर दिया, रिको। तो रिको ने स्वतंत्र रूप से काम करना कब से प्रारंभ किया, 1980 से किया है। इसलिए दोस्तों अगर विकल्प में 1969 और 1980 दोनों देता है तो 1980 को प्रायोरिटी पे लेना है, क्योंकि अधीनस्थ बोर्ड 1980 को सही मान चुका है। और अगर 1980 दिया ही नहीं, केवल विकल्प में दिया ही 69 है, तो फिर 69 करके आना ही आना है। ये बात आपको ध्यान में रखनी चाहिए। तो राजस्थान में औद्योगिक विकास की संस्थाएं अपन ने ली। राजस्थान में औद्योगिक विकास की कितनी संस्थाएं, पांच। पांचों की स्थापना का वर्ष आपको पता होना चाहिए, पांचों का जो बेसिक फंक्शन है, क्या काम वो करती हैं, ये आपको पता होना चाहिए। और जनरली आप देखोगे बेटा, इन पांचों में से कोई न कोई संस्था है वो एग्जाम में पूछी जाती है, निश्चित रूप से पूछी जाती है। या तो रिको पूछ लेता है, या आरएफसी पूछ लेता है, या रूड़ा पूछ लेता है, कोई सी कोई सी कोई संस्था इनमें से पूछ ली जाती है। फिर अपन आगे बात करें राजस्थान की औद्योगिक नीतियां। बेटा जी राजस्थान की औद्योगिक नीतियां आप देखें तो राजस्थान में औद्योगिक नीतियां हैं वो आ, सात बार घोषित हो चुकी है। राजस्थान में ये तो प्रोत्साहन नीतियां हैं, औद्योगिक नीतियां आप देखें तो औद्योगिक नीतियां हैं वो सात बार घोषित हो चुकी हैं। तो राजस्थान में औद्योगिक नीतियां यहाँ चार तो यहाँ लिखी हुई है। राजस्थान में औद्योगिक नीतियां जो चारों भैरव सिंह शेखावत जी के समय घोषित हुई थी, ये चारों तो लिखी हुई है। तो औद्योगिक नीतियां मैं पूरी सात लिख देता हूं। औद्योगिक नीतियां यहाँ चार तो यहाँ लिखी हुई है, तीन और मैं लिखता तो सातों ही लिख देता हूं। औद्योगिक नीतियां, औद्योगिक नीतियों की बात करें तो पहली औद्योगिक नीति है राजस्थान में घोषित हुई थी 1978 में, दूसरी उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में, तीसरी उन्नीस सौ चौरानवे में, चौथी उन्नीस सौ अट्ठानवे में, पांचवी 2010 में, छठवीं 2015 में और सातवीं 2019 में। राजस्थान में आज तक सात बार औद्योगिक नीतियां वो घोषित हो चुकी है। बेटा वो ध्यान रखना, ये पहले वाली चार औद्योगिक नीतियां हैं, ये तो भैरव सिंह जी शेखावत के समय घोषित हुई थी, भैरव सिंह शेखावत के समय, ठीक है। 2010 वाली अशोक गहलोत के समय, अशोक गहलोत 2015 वाली वसुंधरा वसुंधरा राजे के द्वारा और 2019 वाली हैं फिर से अशोक गहलोत के द्वारा। बेटा यहां आप लोग को ध्यान में क्या रखना है, सात बार औद्योगिक नीतियां घोषित हुई है, यहां तक तो ठीक है, पर एक तो पहली औद्योगिक नीति की डेट ध्यान रखना है 24 जून 1978, ध्यान रखना। अगर ये पूछ ले, डेट सहित पूछ ले कि राजस्थान सरकार की पहली औद्योगिक नीति कब घोषित की गई थी, तो राजस्थान सरकार की पहली औद्योगिक नीति 24 जून 1978 को घोषित की गई थी, ध्यान रखने की बात है। और एक बेटा जो नवीनतम औद्योगिक नीति है इसकी भी डेट ध्यान रखना 19 दिसंबर 19 दिसंबर 2019। राजस्थान सरकार की वर्तमान या नवीन औद्योगिक नीति कब की है? तो राजस्थान सरकार की वर्तमान या नवीन औद्योगिक नीति है 19 दिसंबर 2019 की है। पहले तो ये बातें ध्यान रखना। अब आपके दिमाग में एक बात आ रही होगी कि सर ने बाकी जितनी भी औद्योगिक नीतियां उनमें तो सिंगल ईयर लिखा है, दूसरी औद्योगिक नीति उसमें डबल ईयर क्यों लिखा है, ग्रुप में क्यों लिखा है? तो इसके पीछे कारण है। राजस्थान सरकार की दूसरी जो औद्योगिक नीति है ये दिसंबर 1990 में घोषित की गई थी और अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे में इसे लागू किया गया था, इसलिए बेटा इसको ग्रुप में लिखा जाता है, वो है उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे। तो ध्यान रखें राजस्थान में कितने बार औद्योगिक नीतियां घोषित हो चुकी है। राजस्थान में सात बार औद्योगिक नीतियां घोषित हो चुकी हैं। राजस्थान की पहली औद्योगिक नीति हमारे से पूछता है तो राजस्थान की पहली औद्योगिक नीति है वो 24 जून 1978 की है, ध्यान से सुन लेना इस चीज़ को। और राजस्थान सरकार की वर्तमान या नवीनतम औद्योगिक नीति हमसे पूछता है तो राजस्थान सरकार की वर्तमान या नवीनतम औद्योगिक नीति है वो 19 दिसंबर 2019 की है। थोड़ा ध्यान देना यहाँ। राजस्थान सरकार की वर्तमान औद्योगिक प्रोत्साहन नीति पूछे, राजस्थान सरकार की वर्तमान औद्योगिक प्रोत्साहन नीति पूछता है तब तो है 17 दिसंबर 2019, और राजस्थान सरकार की वर्तमान औद्योगिक नीति पूछता है तो वो है 19 दिसंबर 2019। ये बात बेटा आपको विशेष रूप से ध्यान रखनी चाहिए। फिर हैं राजस्थान में औद्योगिक प्रोत्साहन नीतियाँ, तो प्रोत्साहन नीतियाँ आप देख ही रहे हैं 2003, 2010, 2014 और 2019। प्रोत्साहन नीतियाँ कितनी बार हो गई? चार बार हो गई है। और इनमें तीन प्रोत्साहन नीतियाँ अशोक गहलोत जी ने घोषित की हैं और 2014 वाली जो कि 8 अक्टूबर 2014 को घोषित की गई थी, ये बेटा वसुंधरा राजे जी ने की थी। फिर राजस्थान में केंद्र सरकार के उपक्रम। बेटा राजस्थान में केंद्र सरकार के उपक्रम मतलब क्या है? ऐसा उपक्रम जिसकी स्थापना की है केंद्र सरकार ने, जिस पे कंट्रोल भी है केंद्र सरकार का, और स्थित कहाँ है? हमारे राजस्थान में स्थित हैं, उनको कहा जाता है राजस्थान में केंद्र सरकार के उपक्रम। अब बेटा इसके भी लगातार प्रश्न है वो देखे जा रहे हैं। प्रश्न ये देखा जा रहा है, निम्न में से कौन सा केंद्र सरकार का उपक्रम नहीं है? तो बेटा क्या करता, तीन नाम तो इनमें से डाल देता, एक अलग जोड़ देता, और ये पहचान करना होता है कि कौन सा केंद्र सरकार का उपक्रम नहीं है। या ऐसा भी प्रश्न देखा गया है कि निम्न में से कौन सा केंद्र सरकार का उपक्रम है। तो बेटा यहाँ आपको ध्यान क्या रखना है, यहाँ ध्यान ये रखना है कम से कम ये सातों नाम आपको याद होंगे तब आप इस प्रश्न को बहुत आसानी से कर पाओगे कि कौन सा केंद्र सरकार का उपक्रम है या कौन सा नहीं है। तो इसकी पहचान करने के लिए आपको ये सातों नाम है याद होने चाहिए। अब सातों नाम याद होने चाहिए तो देखिएगा, केंद्र सरकार के उपक्रमों में पहला है Sambar salt limited. Sambar salt limited है, इसकी स्थापना हुई है 1964 में, और कहाँ है ये? जयपुर में है। सांबर जयपुर में है। और इसमें केंद्र और हमारी राजस्थान सरकार की हिस्सेदारी पूछ ले तो साठ अनुपात चालीस हिस्सेदारी है। इसमें साठ परसेंट हिस्सेदारी है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की है, चालीस प्रतिशत हिस्सेदारी है वो बेटा जी राजस्थान सरकार की है। दूसरा है मॉडर्न बेकरीज। मॉडर्न बेकरीज की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में जयपुर में हुई थी, और ध्यान रखना जहाँ जहाँ मैं क्रॉस लगा रहा हूँ वो बंद हो चुके हैं, मॉडर्न बेकरीज बंद पड़ी है। फिर है instrumentation limited. Instrumentation limited 1965 Kota में, और इसको ये भी बेटा बंद हो गया, इसको भी बंद कर दिया गया है। फिर है Hindustan zinc limited. Hindustan zinc limited की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छियासठ में। कहाँ हुई? देबारी, और देबारी कहाँ है? उदयपुर में है। फिर है Hindustan copper limited. Hindustan copper limited आप देखें तो हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में हुई, खेतड़ी में हुई, और खेतड़ी कहाँ? झुंझुनू में है। और इसीलिए आ, मैंने आपको बता रखा है, ये प्रश्न भी आया हुआ पीएसआई के एग्जाम में। खेतड़ी है ना बेटा वो, इस खेतड़ी को राजस्थान की कॉपर सिटी कहा जाता है। खेतड़ी को ही राजस्थान की ताम्र नगरी कहा जाता है। ये प्रश्न पीएसआई के एग्जाम में पूछा हुआ है कि राजस्थान की कॉपर सिटी या ताम्र नगरी किसे कहा जाता है, तो राजस्थान की कॉपर सिटी या ताम्र नगरी है वो खेतड़ी को कहा जाता है। फिर है Hindustan machine tools. Hindustan machine tools की स्थापना 1967 में अजमेर में हुई थी, ये भी बेटा वो बंद है। किस देश के सहयोग से? चेकोस्लोवाकिया के सहयोग से।
चेकोस्लोवाकिया। चेकोस्लोवाकिया के सहयोग से इसकी स्थापना हुई थी और एचएमटी है, ये भी बंद पड़ी है। फिर है राजस्थान ड्रग्स एवं फार्मास्यूटिकल। राजस्थान ड्रग्स एवं फार्मास्यूटिकल इसकी स्थापना बेटा हुई थी वो 1978 में हुई, सीतापुरा जयपुर में। और यहाँ भी आग लगने के कारण इसको आग लगने के बाद बंद कर दिया गया है, तो ये भी बंद पड़ा है। तो ध्यान रखना, जहाँ जहाँ मैंने क्रॉस लगाया है वो अभी बंद पड़े हैं। राजस्थान में केंद्र सरकार के उपक्रम मैंने सात लिखवाए हैं, सातों के नाम आपको याद होने चाहिए। फिर से एक बार मैं बोल देता हूँ। सबसे पहली बात हमने बात की है बेटो कि राजस्थान में केंद्र सरकार के उपक्रम सात हैं। इन मीनिंग क्या है? ऐसा उपक्रम जिसकी स्थापना केंद्र सरकार ने की है, कंट्रोल भी केंद्र सरकार का है और स्थित कहाँ है? राजस्थान में स्थित है, उनको राजस्थान में केंद्र सरकार के उपक्रम कहा जाता है। पहला है Hindustan salt limited. Hindustan salt limited की स्थापना 1964 में हुई, सांभर जयपुर में। इसमें केंद्र और राज्य सरकारों की हिस्सेदारी पूछ ले तो साठ अनुपात चालीस हिस्सेदारी है। दूसरा आपने लिखा मॉडर्न बेकरीज। मॉडर्न बेकरीज की स्थापना 1965 में हुई, जयपुर में हुई। तीसरा आपने लिखा इंस्ट्रूमेंटेशन लिमिटेड, इसकी स्थापना भी 1965 में हुई, कोटा में। चौथा आपने लिखा है Hindustan zinc limited. Hindustan zinc limited की स्थापना 1966 में हुई, देबारी उदयपुर में। फिर अपने लिखा Hindustan copper limited. Hindustan copper limited की स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में खेतड़ी में हुई, झुंझुनू में। और इसीलिए खेतड़ी को राजस्थान की व राजस्थान की ताम्र नगरी या कॉपर सिटी के नाम से हम जानते हैं। फिर अपन बात करें तो छठवें नंबर पे लिखा Hindustan machine tools HMT. HMT की स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में अजमेर में हुई, चेकोस्लोवाकिया के सहयोग से, ये भी बंद पड़ी है। और फिर है राजस्थान ड्रग्स एवं फार्मास्यूटिकल, जिसकी स्थापना 1978 में जयपुर में हुई थी, आग लगने के बाद ये भी क्या है, बंद है। तो बेटा जी ये राजस्थान में केंद्र सरकार के क्या है, ये राजस्थान में केंद्र सरकार के उपक्रम है। इसके अलावा कुछ बातें और अपन को जाननी चाहिए। राजस्थान में सेज एक्ट, बेटा सेज क्या होता है, देखिए बड़ी महत्वपूर्ण बात है। राजस्थान में सेज एक्ट 10 सितंबर 2013 को लागू हुआ है और भारत में सेज एक्ट हैं वो 2006 से 10 फरवरी 2006 से लागू हुआ है। पहले तो सेज होता क्या ये जाने। SEZ, S E Z, special economic zone. SEZ होता है स्पेशल इकोनॉमिक जोन, हिंदी में इसको कहते हैं विशेष आर्थिक क्षेत्र। सेज स्पेशल इकोनॉमिक जोन होता है, विशेष आर्थिक क्षेत्र होता है। बेटा अगर ये बात की जाए कि सेज एक्ट हमने ग्रहण कहाँ से किया है, सेज एक्ट हमारे भारत ने चीन से ग्रहण किया है। सेज एक्ट हमने चीन से एडप्ट किया है, ये बात हमारे को ध्यान में रखनी चाहिए। बेटा राजस्थान में सेज एक्ट है वो 10 सितंबर 2003 से लागू कर दिया गया था और भारत में सेज एक्ट है वो 10 फरवरी 2006 से लागू किया गया है। सेज है तो होता क्या है? सेज के अंतर्गत सरकार क्या करती है, किसी क्षेत्र विशेष को उद्योगों के लिए आरक्षित कर देती है। सेज में होता क्या है, सेज में सरकार किसी क्षेत्र विशेष को उद्योगों के लिए आरक्षित कर देती है कि इस क्षेत्र का प्रयोग only for industrial purpose and industrial use किया जाएगा। किसी क्षेत्र विशेष को उद्योगों के लिए आरक्षित कर देती है कि यहाँ औद्योगिक बस्तियां डेवलप होगी, यहाँ उद्योग डेवलप किए जाएंगे, वहाँ आवासीय गतिविधियां नहीं होगी। और न केवल किसी क्षेत्र विशेष को उद्योगों के लिए आरक्षित किया जाता है, बल्कि वहाँ उद्योगों से संबंधित आधारभूत जो ढांचा है वो विकसित किया जाता है। वो क्या कहलाता है बेटा? वो सेज। जैसे सीतापुरा सेज है, महिंद्रा सेज है। क्या है ये? किसी क्षेत्र विशेष को उद्योगों के लिए क्या कर दिया आरक्षित, कि भैया यहाँ केवल उद्योग स्थापित होंगे, औद्योगिक इकाई स्थापित होगी, औद्योगिक बस्तियां डेवलप होगी, यहाँ आवासीय गतिविधियां संचालित नहीं होगी, वो क्या कहलाता है? सेज। और सेज की स्थापना का उद्देश्य होता है निर्यातों को बढ़ाना। सेज की स्थापना का उद्देश्य होता है निर्यात बढ़ाना। निर्यात कब बढ़ेगा? जब उत्पादन बढ़ेगा तो निर्यात बढ़ेगा। और उत्पादन कब बढ़ेगा? जब ज़्यादा से ज़्यादा औद्योगिक इकाइयों की स्थापना होगी तो प्रोडक्शन बढ़ेगा, और प्रोडक्शन बढ़ेगा तो आप आ, उस वस्तु या उस सेवा का निर्यात करने की स्थिति में आ जाओगे। ये सेज की स्थापना का क्या होता है बेटा? वो उद्देश्य होता है। तो ध्यान रखना सेज क्या होता है आप जान चुके हैं। सेज स्पेशल इकोनॉमिक जोन होता है। आ, राजस्थान सरकार ने सेज एक्ट है वो 10 सितंबर 2003 को लागू कर दिया था और भारत सरकार ने सेज एक्ट जो लागू किया है वो 10 फरवरी 2006 से लागू किया है। इसके अलावा भी हमारे को कुछ बातें जानकारी में होनी चाहिए। बेटा एक एग्ज़ाम हुआ था उद्योग प्रसार अधिकारी का, और उद्योग प्रसार अधिकारी के एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस पूछ लिया गया कि राजस्थान में बड़े उद्योगों के विकास की प्रमुख बाधा क्या है। राजस्थान में बड़े उद्योगों के विकास की प्रमुख बाधा, पूछे हुए प्रश्न है ये, जो पूछी हुई बातें हैं वो मैं कवर कर रहा हूं। नोट, बड़े उद्योगों के विकास की प्रमुख बाधा। कि राजस्थान में बड़े उद्योगों के विकास की प्रमुख बाधा क्या है? तो उत्तर था वित्त या पूंजी का अभाव। वित्त या पूंजी का अभाव। राजस्थान में वित्त या पूंजी का अभाव है, ये राजस्थान में बड़े उद्योगों के विकास की प्रमुख क्या है? बाधा है। फिर दोस्तों ध्यान रखना, दूसरी बात पूछे कि राजस्थान में औद्योगिक पिछड़ेपन, औद्योगिक पिछड़ापन का कारण क्या है? तो राजस्थान में औद्योगिक पिछड़ापन का कारण है प्रतिकूल प्राकृतिक और भौगोलिक दशाएं। प्रतिकूल प्राकृतिक व भौगोलिक दशाएं, ये राजस्थान के औद्योगिक पिछड़ेपन का कारण है। अब आप कहोगे साहब कैसे प्रतिकूल प्राकृतिक दशाएं हैं? तो बेटा देखिए आप प्रतिकूल दशाएं कैसे हैं। क्षेत्रफल आप देखें तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में राजस्थान राज्य का प्रथम स्थान है। हम्म? पहले ध्यान रखना, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य मध्य प्रदेश हुआ करता था, पर 1 नवंबर 2000 को मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ को अलग कर दिया गया और जब से छत्तीसगढ़ अलग हुआ है क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान राज्य का पहला स्थान हो गया है। पर क्षेत्रफल में पहला स्थान है, पर बेटा राजस्थान का जो क्षेत्रफल है इसका इकसठ पॉइंट ग्यारह प्रतिशत भाग रेतीला है। क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान भारत का सबसे बड़ा प्रदेश है, परंतु इसका इकसठ पॉइंट ग्यारह प्रतिशत भाग रेतीला है। और आपको पता है जो जहाँ डेजर्ट होता है वहाँ ट्रांसपोर्टेशन की व्यवस्था करने में बड़ी प्रॉब्लम होती है। वहाँ बेटा वो ट्रांसपोर्टेशन नहीं है, और आपको पता है कि जो इंडस्ट्री है इसके लिए तो ट्रांसपोर्टेशन बहुत ही ज़रूरी होता है। कच्चे माल को लाने और तैयार माल को ले जाने के लिए ट्रांसपोर्टेशन की व्यवस्था होनी चाहिए। और डेजर्ट जो इलाका होता है उसमें ट्रांसपोर्टेशन की अच्छी व्यवस्था कर पाना मुश्किल होता है। तो पहली समस्या तो यही है कि क्षेत्रफल में भले ही हम पहले स्थान पे हो, पर इकसठ पॉइंट ग्यारह प्रतिशत भाग हमारा रेतीला है। यानी राजस्थान की स्थिति तो मैं कहूँगा ऐसी है कि बड़ा भया तो क्या भया, जैसे पेड़ खजूर, पंछी को छाया नहीं, फल लागे अति दूर। दोस्तों क्षेत्रफल हमारे पास में सबसे ज़्यादा है, पर इकसठ पॉइंट ग्यारह परसेंट भाग रेतीला है, इसलिए उस क्षेत्रफल का हमारे लिए कोई यूज़ नहीं है। इंडस्ट्रियल एग्रीकल्चर सेक्टर से भी देखें तो कोई यूज़ नहीं है, क्योंकि रेतीला क्षेत्र है उसमें खेती भी नहीं होती है ज़्यादा खास, और इंडस्ट्री भी वहाँ बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं हो पाती है। फिर दूसरी बात आप देखें दूसरी समस्या क्या है? दूसरी समस्या ये है कि भारत का 10.41% क्षेत्रफल राजस्थान में है। भारत का 10.41% क्षेत्रफल है वो राजस्थान में है, पर बेटा भारत का जो सतही जल है, सतही जल ग्राउंड वाटर, वो केवल 1.16% ही राजस्थान में है। यानी भारत का क्षेत्रफल तो हमारे पास में कितना 10.41% और भारत का पानी हमारे पास में है वो है केवल 1.16। ये हमारी सबसे बड़ी समस्या है। क्यों? बिन पानी सब सून। अरे भाई, इंडस्ट्री के लिए तो पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है और हमारे पास पानी नहीं है। और आपने पढ़ा है बिन पानी सब सून, जो भी करामात वो किसकी है? पानी की है, बिना पानी के कुछ भी नहीं है। अरे दोस्तों, आपको पता है पानी नहीं तो पावर नहीं, पावर नहीं तो प्रोडक्शन नहीं, प्रोडक्शन नहीं तो एम्प्लॉयमेंट नहीं, एम्प्लॉयमेंट नहीं तो इनकम नहीं, और इनकम नहीं तो कुछ भी नहीं। यही राजस्थान में औद्योगिक विकास की सबसे बड़ी क्या है? समस्या है। औद्योगिक पिछड़ेपन की सबसे बड़ी समस्या है। क्यों? क्योंकि एक तो हमारे क्षेत्रफल का इकसठ पॉइंट ग्यारह प्रतिशत भाग है वो रेतीला है। दूसरी बात हम कह रहे हैं कि हमारे पास में जो ग्राउंड वाटर है वो केवल एक पॉइंट सोलह परसेंट ही है। क्षेत्रफल भले ही दस पॉइंट इकतालीस हो, पर ग्राउंड वाटर है वो हमारे पास में एक पॉइंट सोलह प्रतिशत ही है। यही राजस्थान में औद्योगिक पिछड़ेपन के कारण है। इसके अलावा भी कुछ बातें, एक दो बातें और आपको पता होनी चाहिए। बेटा, आर एस प्रीलिम्स में एक बार प्रश्न पूछा गया था कि वर्तमान समय में राजस्थान में कितने जिला औद्योगिक केंद्र और कितने उपकेंद्र हैं। तो ध्यान रखना, वर्तमान समय में राजस्थान में जिला औद्योगिक केंद्र उनकी संख्या तो है छत्तीस और उपकेंद्रों की संख्या कितनी है? आठ। तो छत्तीस जिला औद्योगिक केंद्र हैं और आठ राजस्थान में बेटा जी उपकेंद्र हैं। फिर पिछला जो एलडीसी का एग्जाम हुआ था उसमें प्रश्न पूछा था कि राजस्थान के किस जिला औद्योगिक केंद्र को इंद्रप्रस्थ के नाम से जानते हैं। तो बेटा जो कोटा जिला औद्योगिक केंद्र है उसको इंद्रप्रस्थ के नाम से जाना जाता है और जोधपुर जिला औद्योगिक केंद्र हैं उसको मरुधरा के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ आपको थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए। अगर पूछे कि राजस्थान में, राजस्थान में अगर जिला औद्योगिक केंद्र पूछे, आर एस प्रीलिम्स में पूछा हुआ प्रश्न है, जिला औद्योगिक केंद्र, जिला औद्योगिक केंद्र कि राजस्थान में कितने जिला औद्योगिक केंद्र हैं, तो राजस्थान में 36 जिला औद्योगिक केंद्र हैं। और अगर पूछे कि उप केंद्र कितने हैं, तो राजस्थान में 36 तो जिला औद्योगिक केंद्र और 8 क्या है, उप केंद्र है। पहली बात यार इस प्रीलिम्स में पूछा हुआ प्रश्न है। फिर अगर पूछे कि ये जो जिला औद्योगिक केंद्र हैं 36, इन जिला औद्योगिक केंद्रों में से किस जिला औद्योगिक केंद्र को इंद्रप्रस्थ कहा जाता है, इंद्रप्रस्थ कहा जाता है, तो इंद्रप्रस्थ कहा जाता है कोटा जिला औद्योगिक केंद्र को। ये प्रश्न एलडीसी के एग्जाम में पूछा हुआ है, एलडीसी के एग्जाम में पूछा हुआ है। और बेटा जी ये पूछे कि किस जिला औद्योगिक केंद्र को मरुधरा कहा जाता है, तो मरुधरा जो कहा जाता है वो कहा जाता है जोधपुर को। जोधपुर जिला औद्योगिक केंद्र है, इसको मरुधरा कहते हैं। कोटा जिला औद्योगिक केंद्र है, इसको इंद्रप्रस्थ कहा जाता है। ध्यान रखें राजस्थान में जिला औद्योगिक केंद्रों की संख्या कितनी है, 36 है। उप केंद्रों की संख्या कितनी है, 8 हैं। और ये मैं आपको बता चुका हूं, राजस्थान की औद्योगिक नगरी या कानपुर पूछता है तो राजस्थान की औद्योगिक नगरी या कानपुर बेटा कोटा है। राजस्थान की औद्योगिक नगरी या कानपुर पूछे तो राजस्थान की औद्योगिक नगरी या कानपुर कोटा को कहा जाता है। ध्यान रखना एक चीज और, राजस्थान में सबसे ज्यादा बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं, एमएनसी, मल्टीनेशनल कंपनीज। राजस्थान में सबसे ज्यादा जो बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं, मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, वो बेटा जी नीमराना अलवर में है। ध्यान रखना, ये कॉलेज लेक्चरर में पूछा हुआ प्रश्न, इसी कॉलेज लेक्चरर में। पहले बात तो राजस्थान में सबसे ज्यादा एमएनसी समझ गए होंगे ना, मल्टीनेशनल कंपनी, हिंदी में कहते हैं बहुराष्ट्रीय कंपनियां। किस देश की है? जापान देश की है। सबसे ज्यादा संख्या कहाँ है? नीमराना अलवर में है। और इसीलिए ध्यान रखना, नीमराना ना बेटा, इस नीमराना को राजस्थान का जापानी जोन कहा जाता है। ध्यान रखना, राजस्थान का जापानी जोन किसे कहा जाता है? तो राजस्थान का जापानी जोन है वो कहा जाता है नीमराना को। और नीमराना कहाँ है? अलवर में है। ये प्रश्न इस बार जो कॉलेज लेक्चरर का एग्जाम हुआ था आ, उस एग्जाम से इस प्रश्न को पूछा गया है कि राजस्थान का जापानी जोन किसे कहा जाता है, तो राजस्थान का जापानी जोन नीमराना को कहा जाता है। नीमराना कहाँ है? अलवर में है। ये मैं आपको बता ही चुका हूँ कि राजस्थान का अगर मैनचेस्टर पूछता है, वस्त्र नगरी पूछता है, टेक्सटाइल सिटी पूछता है, तो हमारे को उत्तर करना है भीलवाड़ा। और अगर राजस्थान का नवीन मैनचेस्टर हमारे से पूछता है तो राजस्थान का नवीन मैनचेस्टर है वो मेरे बच्चों किसको कहा जाता है? भिवाड़ी को। और भिवाड़ी कहाँ है? अलवर में है। राजस्थान का ऑटोमोबाइल जोन मैं आपको बता चुका हूँ, राजस्थान का ऑटोमोबाइल जोन है वो कहा जाता है टपूकड़ा और खुसखेड़ा को। टपूकड़ा और खुसखेड़ा दोनों कहाँ हैं? टपूकड़ा और खुसखेड़ा दोनों अलवर में हैं। और दोस्तों ध्यान रखना, जापान की होंडा कंपनी ने टपूकड़ा में मोटरसाइकिल और स्कूटी बनाने और खुसखेड़ा में होंडा की सियोल कारें बनाने का कारखाना है वो स्थापित किया है। तो यहीं हमारा उद्योगों वाला जो चैप्टर है वो ख़त्म हो जा होता है। आ, अगली क्लास में अपन नए टॉपिक के साथ फिर से मुलाकात करेंगे। आज के लिए बहुत बहुत आशीर्वाद, शुभकामनाएं, थैंक्स।